नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel पर जिसका नाम है creative mind. दोस्तों, क्या आपको पता है कि हम अपने टायर्स में थोड़ा बहुत फेरबदल करके अपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल की रेंज बढ़ा सकते हैं या अपने पेट्रोल व्हीकल की भी माइलेज को थोड़ा सुधार सकते हैं? तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, क्या आपको पता है कि कोई भी व्हीकल हो उसके टायर का जो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है उसकी माइलेज या फिर रेंज के लिए। ईवी की कंडीशन में वो रेंज बढ़ेगी या घटेगी काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है, और अगर नहीं पेट्रोल डीजल के व्हीकल में भी काफ़ी ज़्यादा माइलेज पे फ़र्क पड़ता है उसके टायर्स के प्रेशर वगैरह के ऊपर। तो हम इसी के बारे में आज डिटेल में बात करेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि कंपनियां अपने व्हीकल के ऊपर एक स्पेसिफिक रेंज लिख के देती है कि लगभग इतने इतने पीएसआई की एयर जो है फ्रंट व्हील्स में होनी चाहिए, इतनी रियर व्हील में होनी चाहिए, फोर व्हीलर की कंडीशन में हम कहेंगे कि इतनी पीएसआई की जो उसमें प्रेशर होना चाहिए। अगर प्रेशर उससे कम हो जाता है तो होता क्या है कि बहुत ज़्यादा रेसिस्टेंस बढ़ जाता है टायर का, जिसकी वजह से माइलेज हो जाती है कम। और अगर उसमें ज़्यादा एयर प्रेशर हो जाए तो उससे होता क्या है, टायर बहुत ज़्यादा फूल जाने के कारण उसका जो है संपर्क जो होता है, जो रोड के ऊपर जो उसकी संपर्क होता है वो थोड़ा कम हो जाता है, जिसकी वजह से ब्रेकिंग में प्रॉब्लम आती है, स्किड कर जाती है बाइक या टू व्हीलर कोई भी हो। तो दोस्तों, हम आज बात करेंगे कि अगर हम टायर में नॉर्मल हवा की बजाय अगर नाइट्रोजन गैस का इस्तेमाल करें तो हमें किस तरीके से अच्छा जो उसका रिस्पॉन्स मिलेगा, किस तरीके से हमारा व्हीकल अच्छा परफॉर्म करेगा। आज की वीडियो में हम उसी बारे में डिस्कस करेंगे। आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, जो हमारे व्हीकल्स में फ़िलहाल जो एक नॉर्मली एक Compressed air भरी जाती है उसमें क्या होता है, वो नॉर्मल एयर होती है जिसमें कि 78% तक नाइट्रोजन और 21% तक ऑक्सीजन और बाकी जो है वो सब अन्य गैसें सारी होती है। लेकिन नाइट्रोजन की स्थिति में उसमें प्योर नाइट्रोजन गैस ही भरी जाती है। तो उसमें नाइट्रोजन गैस भरने से क्या हमें फ़ायदे होंगे उसके बारे में चलो एक एक करके हम डिस्कस करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली बात जो है कि एयर जो होती है Compressed air, वो थोड़ी गर्म गैस होती है और जो नाइट्रोजन है वो थोड़ी ठंडी होती है। मतलब ये हुआ कि गैस तो ठंडी नहीं होती, ठंडी होने का मतलब है वो हीट जल्दी नहीं होती। अगर रोड के ऊपर टायर चलता है बड़ी स्पीड से, आप एक्सप्रेसवे का उदाहरण ले सकते हैं, कहीं भी अगर एक्सप्रेसवे पर टायर चलता है बड़ी तेज़ी से तो उसके अंदर हीट जनरेट हो जाती है। हीट जनरेट होने से क्या होता है, उसके अंदर जो एयर भरी हुई होती है वो गर्म होकर फैलनी शुरू कर देती है और टायर के अंदर की से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है, टायर के अंदर की तरफ से बाहर की तरफ फोर्स लगता है, जिसकी वजह से कई बार टायर भी फट सकते हैं। तो उस कंडीशन में बहुत बड़ा एक्सीडेंट भी हो सकता है। तो जो अगर हम अपने टायर के अंदर नाइट्रोजन गैस भराएंगे तो ना ही तो वो जल्दी गर्म होगी और ना ही वो उस स्थिति तक पहुंच पाएगी कि वो फट जाए। नेक्स्ट पॉइंट जो है दोस्तों वो है टायर की लाइफ के ऊपर।
अगर हम नॉर्मल हवा भरते अपने टायर्स के अंदर तो वो बार बार अगर स्पीड में और बहुत लंबे रूट पे गाड़ी चलेगी या कोई भी टू व्हीलर भी हो सकता है, अगर वो लंबे रूट पे चलेगा तो उसमें क्या होगा, हवा फैलेगी, हवा अंदर की गर्म होके फैलती है तो उसमें टायर थोड़ा सा बढ़ जाएगा, फिर उसके बाद वो कम हो जाएगी नॉर्मल होके, फिर वो नॉर्मल पोजीशन में आ जाएगा। लेकिन इस तरीके से बार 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 होने से टायर्स की भी लाइफ कम हो जाती है। साथियों, टायर के अंदर का इंटरनल प्रेशर जो है बार बार कम या ज़्यादा होने की वजह से बार बार टायर मोटा और पतला, मोटा और पतला होता है, जिसकी वजह से उसमें भी हल्के क्रैक एक वक्त के बाद पड़ने शुरू हो जाते हैं और लाइफ कम हो जाती है। अब दोस्तों बात आती है, अगर मैं बोल रहा हूँ कि नाइट्रोजन गैस के इतने ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट्स हैं तो हम लोग ये नॉर्मल एयर भरवाते ही क्यों हैं? तो इसके पीछे के दो कारण हैं दोस्तों। सबसे बड़ा कारण ये है कि नाइट्रोजन गैस जो है नॉर्मल हवा में से अलग करके बनाई जाती है, तो उसकी जो प्रोसेसिंग होती है उसमें पैसा खर्च होता है, तो इसकी जो कॉस्ट है वो ज़्यादा है। आप किसी भी पेट्रोल पंप पे या कहीं पे भी आप जो नॉर्मल हवा है वो फ्री में ही डलवा सकते हो, जबकि नाइट्रोजन के पचास से सौ रुपये लगते हैं आपके, तो वो कहीं ना कहीं इकोनॉमिकली महंगा है। और तो दूसरी जो सबसे बड़ी चीज़ है वो है कि हम लोग जैसे अपने जो नॉर्मल घरों में जो यूज़ करते हैं गाड़ी या टू व्हीलर कोई भी, वो उतनी ज़्यादा हाई स्पीड पर नहीं चलता है और, और बहुत लंबे रूट पे भी नहीं चलता है। तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, इसमें नॉर्मल हवा का ही इस्तेमाल करते हैं। और जो बहुत ज़्यादा जो स्पीड से चलने वाली गाड़ियाँ हैं, जैसे रेसिंग कार वगैरह हो गई और जो रेसिंग बाइक हो गई, वे मैंडेटरी इस अपने व्हीकल्स के अंदर नाइट्रोजन गैस का ही यूज़ करते हैं। और साथियों, हमारी सरकार भी इस तरीके का डिसीजन लेने के ऊपर विचार कर रही है कि हमारी सरकार भी ऐसा हो सकता है कुछ सालों में ऐसा कर दे कि नाइट्रोजन गैस ही मैंडेटरी कर दे सभी टायरों के लिए, क्योंकि टायर फटना एक्सप्रेस वेज पर, क्योंकि जिस तरीके से हमारा देश विकास कर रहा है, एक्सप्रेस वे की संख्या बढ़ रही है और एक्सप्रेस वे मिलते ही गाड़ियां जो है हवा से बातें करती है। उस स्पीड में लगातार काफ़ी देर तक चलने पर टायर के अंदर प्रॉब्लम आ सकती है। तो लोग, या हमारी जो गवर्नमेंट है, वे इस तरीके का विचार कर रही है इस चीज़ के ऊपर कि मैंडेटरी कर दिया जाए नाइट्रोजन गैस को सभी टायरों के अंदर, लेकिन अभी फ़िलहाल ऐसा कुछ नहीं है। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। अब आपको डिसाइड करना है कि अपने टायर में कौन सा हवा भरवानी है, आपको नॉर्मल एयर भरवानी है या फिर आपको नाइट्रोजन। अब दोनों ही ऑप्शन आपके शहर में उपलब्ध होंगे ही। दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।